हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बी एस रिव्यूज़ में। आज हम लोग review करेंगे netflix की web series in from the cold को। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। तो चलिए शुरू करते हैं। तो in from the cold ये webseries कुछ ही दिन पहले netflix पर रिलीज़ हुई थी। इस सीरीज़ में टोटल आठ एपिसोड हैं और हर एपिसोड चालीस से पचपन मिनट के बीच का है। और आगे कुछ भी बोलने से पहले मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ कि अगर आप लोगों को स्पाई थ्रिलर शोज़ देखना पसंद आते हैं तो शायद आपको शो काफ़ी ज़्यादा पसंद आने वाला है। लेकिन एक न्यूट्रल ऑडियंस को ये शो कैसा लगेगा, इस पर तो मैं आगे वीडियो में बात करूँगा। अगर हम इसी कहानी की बात करें तो ये कहानी आन्या नाम की एक औरत की, जिसकी लाइफ में सब कुछ उस वक्त बदल जाता है जब उसे अपने पुराने काम पर वापस लौटना पड़ता है। तो आन्या का पुराना काम क्या होता है और अब वो अपनी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ को किस तरह से मैनेज करती है और उसकी लाइफ में ऐसा क्या होता है जिसके कारण उसे वापस लौटना पड़ता है, यही सब इस सीरीज़ की कहानी है। अगर हम इसे स्क्रीन प्ले की बात करें तो पर्सनली मुझे इस सीरीज़ का स्क्रीन प्ले बिलो एवरेज लगा, क्योंकि जिस तरह से ये सीरीज़ स्टार्ट होती है, अपनी पूरी सिचुएशन को स्टैब्लिश करने की कोशिश करती है, हमें बताया जाता है कि आन्या किस तरह की इंसान है, उसकी लाइफ कितनी ज़्यादा सिंपल है और अब एकदम से उसकी लाइफ में कितना कुछ होने लग गया है, उसकी पास्ट लाइफ किस तरह की थी और अब उसे अपने काम पर वापस क्यों लौटना पड़ रहा है, वो सब मुझे कुछ खास पसंद नहीं है, क्योंकि जिस तरह से इन सारी चीज़ों को लिखा गया था वो इतना कुछ खास नहीं था कि हमारे स्टार्टिंग से ही इस सीरीज़ में कनेक्शन बन पाए और हम जानना चाहें कि अब आगे क्या होने वाला है और कैसे होने वाला है, जो कि काफ़ी बुरी बात है। फिर जिस तरह से ये सीरीज़ आगे बढ़ती है, अपनी पूरी सिचुएशन को एक्सप्लोर करने स्टार्ट करती है, हमें बताया जाता है कि अब आन्या की लाइफ किस तरह की हो गई है, वो अपनी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ को किस तरह से मैनेज कर रही है और इन सारी चीज़ों के कारण उसका और उसकी बेटी के बीच का रिलेशनशिप किस तरह से ख़राब हो रहा है, वो सब भी देखने में मुझे कुछ खास पसंद नहीं आया है। क्योंकि जिस तरह से इन सारी चीज़ों को लिखा गया था ना, वो काफ़ी ज़्यादा रूटीन था और उसके ऊपर से मैं किसी भी टाइम इस सीरीज़ में बिल्कुल भी इन्वेस्ट नहीं था। इसी कारण से जब इस सीरीज़ के हाई पॉइंट्स आ रहे थे तो वो मुझ पर उस तरह का इंपैक्ट नहीं डाल पा रहे थे जिस तरह का उन्हें डालना चाहिए था। और जहाँ तक बात है ट्विस्ट एंड टर्न्स की, तो इस सीरीज़ के लगभग सारे ट्विस्ट काफ़ी ज़्यादा प्रेडिक्टेबल रहते हैं और आपको काफ़ी पहले से पता होता है कि ये सब होने वाला है। इसी कारण से जब ये ट्विस्ट आते हैं तो वो आप पे किसी भी तरह का कोई इंपैक्ट नहीं डाल पाते हैं, जो कि काफ़ी बुरी बात है। और जहाँ तक बात है कैरेक्टर डेवलपमेंट और कैरेक्टर्स के बीच डायनामिक्स की, तो सारे कैरेक्टर्स काफ़ी ज़्यादा रूटीन है, किसी भी कैरेक्टर में हमें कुछ भी नयापन देखने को नहीं मिलता है। और उसके ऊपर से जिस तरह से इन कैरेक्टर्स को लिखा गया था ना, वो भी काफ़ी ज़्यादा क्लीशे था और जो कैरेक्टर्स के बीच डायनामिक्स हैं वो भी मुझे काफ़ी ज़्यादा रूटीन लगे। और भी काफ़ी प्रॉब्लम्स हैं इस सीरीज़ में, लेकिन उन सब पे बात करके मैं आपके इस सीरीज़ को देखने का मज़ा ख़राब नहीं करना चाहता। और अगर हम एक्टिंग की बात करें तो सभी एक्टर्स का काम ठीक ठाक है, किसी का भी काम बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है, लेकिन किसी का भी काम बहुत ज़्यादा बुरा भी नहीं है। और जहाँ तक बात है डायरेक्शन और एडिटिंग की, तो डायरेक्शन काफ़ी ख़राब है, क्योंकि मेरे ख्याल से इस सीरीज़ की स्टोरी में इतनी जान थी कि इस पर एक अच्छी सीरीज़ बनाई जा सके, लेकिन डायरेक्टर ऐसा करने में पूरी तरह से फेल हुए हैं। और जो एडिटिंग है वो भी मेरे ख्याल से काफ़ी बेहतर हो सकती थी, क्योंकि इस सीरीज़ की जो लेंथ है वो ज़रूरत से काफ़ी ज़्यादा लंबी है। और अगर हम प्रोडक्शन क्वालिटी की बात करें तो ठीक ठाक ही है। तो ओवरऑल मैं यही बोलना चाहूँगा कि अगर आप लोगों को स्पाई थ्रिलर शोज़ देखना पसंद आते हैं तो शायद आपको शो काफ़ी ज़्यादा पसंद आने वाला है। लेकिन अगर आप एक न्यूट्रल ऑडियंस हो तो मुझे नहीं लगता कि आपको शो कुछ खास पसंद आने वाला है। तो आपको ये शो देखना है नहीं, ये आपके ऊपर है। और अगर आप लोगों ने शो देख लिया तो मुझे कमेंट्स में जरूर बताना कि आपको ये शो कैसा लगा। और अगर आपको वीडियो से रिलेटेड कोई सजेशन शिकायत करनी हो तो भी आप हमें कमेंट्स में बता सकते हैं, या फिर हम इंस्टाग्राम और ट्विटर पर फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में।
आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अपने दोस्तों में ये वीडियो शेयर कर देना। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।